हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? होपफुली सब अच्छे होंगे। तो आज हम लोग आ चुके हैं वापस से BGMI के अंदर, ठीक है। और जैसा कि आपको पता है कि कल जो BGMI की सर्वर थे उनको ऑफलाइन कर दिया गया था और काफ़ी लोग वेट कर रहे थे कि भाई शाम तक SERVER OPEN हो जाएगा। बट कल जो मैंने लाइव स्ट्रीम की थी और वीडियो बनाई थी उस पर मैंने आपको कम्प्लीटली बता दिया था कि भाई कल आपको SERVER OPEN होता हुआ नहीं दिखाई देगा, ठीक है। तो काफ़ी लोगों के मन में बहुत सारी डाउट है सर्वर को लेके, साथ ही गाइस क्वेश्चंस है बहुत सारी, उनको आज मैं ट्राई करूँगा क्लियर करने का। जैसा कि आपको पता है आज सुबह मुझे लगता है ऑलमोस्ट सभी BGMI प्लेयर सुबह साढ़े पाँच बजे गेम ओपन करके वेट कर रहे होंगे कि हाँ भाई शायद गेम ओपन हो जाएगा सुबह साढ़े पाँच बजे, क्योंकि सर्वर रिफ्रेश होता है उस टाइम। बट ऐसा हुआ नहीं, साढ़े सात बजे काफ़ी लोग ने और ट्राई किया होगा तो तब भी नहीं हुआ। करेंटली अभी भी गेम के सर्वर डाउन है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि unavailable unavailable for a while, ठीक है। इन्होंने ऑलरेडी बोल दिया है कि सर्वर जो है थोड़े टाइम तक अनअवेलेबल रहेगा, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि भाई एक दो महीना तीन महीना निकल जाएगा, इतना लंबा टाइम अनअवेलेबल नहीं रहेगा, ठीक है। जहाँ तक मुझे लगता है कल ग्लोबल वर्जन पे न्यू रॉयल पास आने वाला, साथ ही गाइस टीयर रिसेट होने वाला ग्लोबल वर्जन पे। अगर BGMI वही पैटर्न फॉलो करना चाहता तो डेफिनेटली आपको SERVER OPEN होता हुआ आज दिखाई दे देगा। बट जहाँ तक मुझे लगता है इसके चांसेस बहुत कम है, क्योंकि मुझे लगता है BGMI अपना रैंकिंग सिस्टम चलाएगा, ठीक है। अपना थोड़ा डेट में मॉडिफिकेशंस रहेंगे, ठीक है। और जो आपको लास्ट होगा, लास्ट टाइम जब आपने गेम ओपन किया था वहाँ आपको शो हो रहा था एक जून तक हमारी जो रैंकिंग है वो रहने वाली है, उसके बाद टीयर रिसेट होगा। मतलब एक जून अभी आने में अभी टाइम है, ठीक है। एक जून में आपको सर्वर रिसेट, मतलब फॉर एग्जांपल टीयर रिसेट आपको प्रीवियसली देखने को मिलता है, ठीक है। अगर BGMI वही रूटीन वही रूटीन को फॉलो करेगा तो भाई आपको एक जून पे ही SERVER OPEN होता हुआ दिखाई देगा, या फिर उससे दो तीन दिन पहले, ताकि आप गेम अपडेट कर लो और आपकी नॉर्मल सभी चीज़ें चली। रिगार्डिंग रॉयल पास, ठीक है, रॉयल पास की अगर हम लोग बात करें तो जहाँ तक मुझे लगता है कि जहाँ तक मुझे लगता है अगर वाकई BGMI को अलग करना है ग्लोबल वर्जन से तो रॉयल पास अलग होना चाहिए, ठीक है। अब क्राफ्टन भाई इतने टाइम बाद गेम ला रहा है तो डेफिनेटली उन्होंने बैक एंड पे कुछ ना कुछ तो किया ही होगा, ठीक है। कोई अलग टेस्टिंग की होगी। बीटा टेस्टिंग रॉयल पास की मुझे नहीं लगता है कि एक साथ हुई थी ग्लोबल वर्जन के साथ, क्योंकि अगर होती तो जितने कोई इन्फॉर्मेशन देते हैं, लीक्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं, उन्होंने बता दिया होता कि यही रॉयल पास BGMI के लिए भी टेस्ट किया जा रहा है, ठीक है। बट ऐसा कुछ हुआ नहीं था। मुझे लगता है रॉयल पास भी यहाँ डिफरेंट रहेगा ग्लोबल वर्जन के हिसाब से, जो कि होना भी चाहिए, क्योंकि BGMI को अगर अलग गेम बनाना है तो ये सब करना ही होगा। साथ ही अगर हम लोग बात करेंगे यूआई की तो I am not very sure कि यूआई वगैरह चेंज होगा या नहीं होगा। बट एक चीज़ मैं आपको श्योरिटी दे रहा हूँ कि आपकी जो टीयर रहेगी और हमारी जो रैंकिंग सिस्टम रहेगी उसकी जो डेट है वो ग्लोबल वर्जन से डेफिनेटली अलग रहने वाली है, ठीक है। साथ ही गाइस डायनो ग्राउंड जो अभी पबजी के आर के अंदर आया हुआ है, पबजी ग्लोबल के अंदर हुआ है, आया हुआ है, ठीक है। डायनो ग्राउंड यहाँ आया हुआ है, तो थीम मोड BGMI पे भी रहेगा, बट I am not sure कि कौन सा थीम मोड वो लोग चलाएंगे, ठीक है। मुझे नहीं लगता है कि ग्लोबल वर्जन पे अगर डायनो ग्राउंड चल रहा है तो BGMI वाले भी डायनो ग्राउंड चलाना चाहेंगे, क्योंकि वापस से वही बात हो जाएगा कि भाई वापस से ये ग्लोबल वर्जन वाला ही अपडेट है। तो मुझे नहीं लगता है कि BGMI इस बार कोई भी रिस्क लेना चाहेगा, क्योंकि काफ़ी आपको समझ रहे हो भाई, दो बार ये गेम ऑलरेडी जा चुका है, इतनी एफर्ट के बाद वापस से भी आ रहा है, ठीक है। तो कुछ भी अगर प्रिकॉशन फॉलो नहीं हुआ तो वाकई फिर से गेम को प्रॉब्लम हो सकती है। तो जहाँ तक मुझे लगता है कि ये चीज़ को क्राफ्टन को ध्यान देना चाहिए कि हमारी जो रॉयल पास रहे वो अलग रहे, हमारी जो क्रेट्स रहे वो अलग रहे, ठीक है। क्रेट्स के आइटम अलग हो सकते हैं, एक दो आइटम मैच कर सकते हैं वो अलग बात है, लेकिन मेजॉरिटी आइटम क्रेट्स में अलग रखनी होगी। तो मुझे लगता है कि क्रेट्स वगैरह भी डिफरेंट रहेंगी। और जैसा कि आपको यहाँ पे पता है, वेट यहाँ पे आगे भी लिखा हुआ है for a while to come up with a better and bigger experience. तो यहाँ पे क्राफ्टन खुद क्लेम कर रहा है कि एक बेटर और बिगर एक्सपीरियंस के साथ BGMI वापस लाएंगे। तो भाई ये कब पता चलेगा? जब गेम वाकई ओपन हो जाएगा सर्वर और सभी लोगों को एक साथ एक्सपीरियंस करने को मिलेगा एक न्यू battelgrounds. तो हम वेरी एक्साइटेड फॉर that कि कौन सी चेंजेस है गेम के अंदर जो हुई है। बैक एंड पे बहुत सारी चेंजेस तो डेफिनेटली होगी, बट गाइस बैक एंड से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए रहता है कि गेम में क्या चेंजेस रहेगा। तो उसके लिए मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि वीपीएन लगा के हम लोग गेम चला सकते हैं क्या? नहीं भाई, वीपीएन लगा के गेम नहीं चालू होगा, क्योंकि सर्वर को क्राफ्टन के साइड से बंद कर दिया गया है। तो कोई भी पॉइंट नहीं है कि आप वीपीएन लगाओ तो आपका गेम चल जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो वीपीएन वगैरह वाला नाटक मत करो, कुछ नहीं होगा उससे। अगर आप लोग इसको कट करोगे ये लोडिंग पे चल जाएगा और इसके बाद लिखाएगा सर्वर्स ऑफलाइन है। देखो server is not online yet, तो आप वेट करो। और रिगार्डिंग काफ़ी लोग बोल रहे थे कि ये ए पी के अनइंस्टॉल होगा या अपडेट होगा, तो I don't know, update कर देना चाहिए यही ए पी के को, जहाँ तक मुझे लगता है। अगर क्राफ्टन चाहेगा तो एक न्यू ए पी के भी हमें दे सकता है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्री रजिस्ट्रेशन पीरियड कुछ नहीं रहेगा, ठीक है। गेम ऑफिशियली लॉन्च हो चुका है एक बार, तो इस बार डायरेक्टली आपको देखने को मिलेगा, कुछ भी प्री रजिस्टर सब वाला सीन नहीं रहेगा, ठीक है। क्योंकि क्राफ्टन वालों ने कल ही स्पेसिफाई किया था कि बहुत ही जल्द BGMI आपको वापस से प्ले स्टोर ऐप स्टोर पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग वेट करो, जहाँ तक आज की चांस है मुझे कम लग रहा है, ठीक है। आज आपको डेफिनेटली क्राफ्टन के साइड से वापस से कोई पोस्ट देखने को मिलेगा BGMI से रिलेटेड उनके इंस्टाग्राम हैंडल पे, तो उसको डेफिनेटली फॉलो अप करना। कुछ और इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन रहेगी तो मैं डेफिनेटली उसको कवर अप कर लूँगा, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। और आप बताओ यार, आप लोगों को क्या लगता है सर्वर कब तक ओपन होगा, ठीक है। मुझे तो लगता है अभी तीन चार दिन और टाइम लगेगा, इतना जल्दी नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारी बैक एंड पे क्राफ्टन इंश्योर करेगा कि आगे कोई प्रॉब्लम ना हो, उसके बाद ही यहाँ पे सर्वर्स को लाइव किया जाएगा। तो बस भाई लोग इतना ही था आज की वीडियो पे। होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हो, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। Till then thank you so much watching guys. So मिलता है आप लोग से कमिंग वाले वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।